उसके बाद तिवारी जी नागर जी को मैंने सवाल करते है कि क्या यही लेखक आपके लेखन के आदर्श रहे तब नागर जी बताना चाहते है कि नहीं यह लेखक मेरे आदर्श नहीं तो मुझे पढ़ने में बहुत आनंद मित्ता था गुचिय में मुझे थी इसलिए मैने यह यह अनेक बहुत सारे उपन्यास मैने पड़े हुए है इसके बाद आने नागर जी की पहली कवीता आने वह प्रस्पुटीत हुई वह साइमन कमिशन के पैशकार के समय छात्रों साइमन कमिशन एक ऐसी एधियासी घतना है कि जब हमारे भारत में ब्रिटिशों द्वारा चलाया गया कमिशन उसे साइमन कमिशन कहां जाता है कि उस कमिशन में भारत का एक भी सदस्य नहीं था सारे के सारे ब्रिटिश सदस्य उनमें थे उसी तरह से पुरे देश ने उस कमिशन को विरोध किया था, कई ऐसे नारे लगाये थे, साइमन गोब्याक, साइमन गोब्याक, इस तरह के अनेक नारे, इसी गटना का नागर जिक पर बहुत बड़ा सद्मा पंचा, उन्हें बहुत बड़ा दूख हुआ, इस अनुभव से ह कि उनकी पहली कविता प्रस्पुटी थुई, कद लो कहो लाठी खाए, इस कविता से ही उनका लिखने का पहला आरंब शुरू हुआ, उसके बाद टिवारी जी नागर जी से कुछना चाहते है, की क्या इसी राजनिती गटना के बाद, इसी गटना के बाद आप राजनिती में क्यूं नहीं गहे तब वह नागर जी बताना चाहते हैं कि नहीं गया क्यूंकि मेरे पिता जी सरकारी कर्मचारी थे यह अंग्रेजों के सरकार में वह नौकरी करते थे एक सरकारी कर्मचारी के परिवार का सदस्य सरकार के खिलाप विद्रोह करने यह नौकरी से हाथ दोना यह उसका अर्थ होता है इस तरह से वह बताना चाहते हैं कि मैं राजनितिकी शेत्र की ओर मैं नहीं बढ़ा नागर जी को यह जादा से जादा पढ़ने में रुची थी उसी तरसे सामजिक कार्रों में वह हिस्सा लेते थी उनके बाद उनकी पहली कहानी छपी अप्शकुन वह अप्शकुन कहानी उनकी 1933 में छपी उसके बाद उन्होंने चंडी प्रसाद रुदियेश का भी उनके बहुत बड़ा ऐसा प्रभाव उनपर पड़ा हुआ था चंडी प्रसाद रुदियेश का लेखन तरीका जो था वह बहुत अच्छा था चोटा चोटे गाव का बड़ा कलाका इस नाम से वह जाने जाते थे उनका भी उन पर बहुत अइसा प्रभाव नागर जी पर पड़ा हुआ था